बिहार में अब असलील गाना गाने वालों की खैर रही है मुक्हमंत्री नितीस कुमार की सरकार के द्वारा नोटी जारी कर दिया गया है अब असलील गाना गाएंगे तो जेल की चक्की पीशनी पड़ेगी मुक्हमंत्री ने फैसला ने लिया है पिछले दिनों छपड़ा में हुई एक घटना ने बिहार को जगजोर कर रख दिया गंदे गानों के साथ गाजे बाजों के साथ युवक निकल रहा था और दरीतों की बस्ती थी जहां ऐसे गाने बजाये गए वहां कि महिलाओं ने आपत्ती दर्ज करा दी और उसके बाद देख्या हुआ महिलाओं पर लाठी डंडों की बरसात कर दी गई बच्चियों को भी नहीं छोड़ा गया और यह मामला पिहार में बढ़ा है और जैसे ही इस तरह के मामले सामने आने लगे हैं अब मुक्कमंत्री नितीश कुमार की सरकार ने शक्त एक्षन ले लिया है गिरी विभाग की तरब से और प्रसासरी विभाग की तरब से इस पर निगरानी की जा रही है नोटी जारी हुआ है जिसमें इस परश तरपे लिखा गया है कि आने वाले दिनों में जहां मुक्कमंत्री और बांकी जो अधिकारी है वो बैठक कर इस बात पर फैसला लेंगे कि होली और सिवरात्री सहीत जो तमाम फेस्टिबल से अभी उस दर में इस तरह के गाने न बजाये जाएं खास तोर पे बिहार में असलील गानों को लेकर लगतार मुहीम चलती रही है और इसी बीच एक तस्वीर जो सामने आई है वो कहीं न कहीं सरकार के कान खड़े कर द नहीं होगी सपशतोर पे लेटर में लिखा गया है कि आने वाले दिनों में मोहरम महासुरात्री होली सहीत जो तमाम फेस्टिबल्स आ रहे हैं जिसमें डीजे ब्रिहत अस्तर पर बजाये जाएंगे तो कहीं न कहीं उस पर विशेज ध्यान दिया जाए कि कि किसी भी प्रक लेकिन ये जो फैसला आया है कहीं ये काफी मौत्रपुर्ण है इसले दिनों जो घटना घटी है उसके मद्दे रजड सरकार ये फैसला लेने को मजबूर हुई है ब्यार में असलीलता के खिलाफ लकतार लोग मुहीम चला रहे हैं लेकिन वही लोग असलीलता को बढ़ाव भी दे रहे हैं और इसी बीच जो सरकार के तरफ से नोटीज जाड़ी किया गया है जो व्यक्ति और सलील गाना बजाएगा उसे जिल जाना पड़ेगा सबस्तोर पे सरकार ने ये साफ साफ कह दिया है और ग्री विभाग की तरब से पुलीस प्रशासन की तरब से नोटी जारी कर दिया गया है पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवादी